Welcome ji, let's start. एक Share आज बड़ी ज़बरदस्त तेज़ी के साथ भाग रहा था और ये स्टॉक्स काफ़ी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग्स हैं और एक इन्वेस्टिंग पर्पस के लिए एक बेहतरीन स्टॉक्स है। सो आज जो इसका परफॉर्मेंस था, जैसे Market अप होता है इस स्टॉक्स में तेज़ी देखी जाती है और सडनली फ्लैट रहता है और फिर एक ऊपर जाता है, फिर फ्लैट, फिर ऊपर पे ही क्लोज होता है। सो ओवरऑल देखेंगे तो आज के डेट में ये 6.61% का आपको प्रॉफिट दिया है। अगर हम बात करते हैं इसके लॉन्ग टर्म चार्ट की, तो लॉन्ग टर्म्स में इसने अपने Share होल्डर को 600% का रिटर्न दे चुका है। आप इसके चार्ट देखिए लॉन्ग टर्म्स में, वेरी डिसेंट चार्ट, राइट, जैसा एक लॉन्ग टर्म्स Investment के चार्ट्स होने चाहिए, राइट। अगर मैं बात करता हूँ इसके रिटर्न्स की और इसके सेक्टर के और Sensex के कंपैरिजन की तुलना की, तो आप मानोगे कि Sensex ने पिछले तीन साल में आपको रिटर्न दिए 79%, सेक्टर ने दिए हैं 83% और इस स्टॉक्स ने आपको दिए हैं 400% का रिटर्न्स। आपके पैसे को डबल का डबल का डबल कर चुका है, राइट। आप इस स्टॉक्स का चार्ट भी देखेंगे तो क्या ब्यूटीफुल तरीके से एक ऊपर डायरेक्शन में जा रहा है। अगर आप इसके वीकली रिटर्न की बात करें तो सिक्स परसेंट, मंथली रिटर्न की बात करें तो इलेवन परसेंट, ईयरली रिटर्न की बात करें थर्टी सेवन परसेंट, थ्री ईयर की बात करें फोर हंड्रेड परसेंट, फाइव ईयर की बात करें वन थाउजेंड परसेंट, टेन ईयर की बात करें ऑलमोस्ट फाइव थाउजेंड परसेंट का returns. So really really very very impressive returns इस स्टॉक्स ने आपको दे चुका है। अगर इसकी हम बात करें रेवेन्यू की, तो आप देखोगे कि ये 2017 में 353 करोड़ का रेवेन्यू, then 400 crore revenue, then 500 crore, then 500 almost 600 crore, then suddenly jump 2021 में 1000 करोड़ का रेवेन्यू। अगर बात करते हैं इसके रिटर्न्स की, तो 31 करोड़ का रिटर्न, then forty two crore का, then 50 crore, then 70 crore, then 63 crore का returns. As a net profit की बात कर रहे हैं तो net profits is fundamentally strongs. अगर हम इसके सेल्स की बात करते हैं तो आप चेक करोगे क्वार्टरली सेल्स 154 करोड़, 186 करोड़, 200 करोड़, 400 करोड़, 550 करोड़ ग्रोथ। अगर हम बात करते हैं इसके एनुअली सेल्स की, तो एनुअली सेल्स 2017 में 300 करोड़, 500 करोड़, फिर 19 में 500 करोड़, and twenty में nine almost six hundred crore, now one thousand crore. So आप चेक कर सकते सो इसका जो एनुअल ग्रोथ या क्वार्टर ग्रोथ है सो हाई एकदम बढ़ोतरी की तरफ से बढ़ रहा है ये। अगर इसकी बात करते हैं इसके बैलेंस शीट की, कि बैलेंस शीट के हिसाब से कंपनी क्या फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग से, आप चेक करोगे ऑलमोस्ट ये डेट फ्री कंपनी है, हमेशा कोई बारोइंग नहीं, कोई कर्ज नहीं। लास्ट जस्ट 2020 में 34 करोड़ का और इस ईयर में 633 करोड़ का बारोइंग है। लेकिन कंपेयर करो इसके रिजर्व्स की, रिजर्व्स 91 करोड़ से है, 91 करोड़, 100 करोड़, then 110 crore, then 136 crore, 150 crore, 160 crore, 119 crore, 200, 260, 300, 400। So इसके पास जो Fund रिजर्व है कंटिन्यूअस बेस पे रिजर्व इसके पास इंक्रीज होता जा रहा है और कोई बारोइंग नहीं, almost debt free company. So अगर हम बात करते हैं इसके Financial डेटा को, कंपाउंडिंग एनुअल रेट आपके पास क्या रिजल्ट या ग्रोथ रहा, तो एक ईयर में इस कंपनी ने आपको 28% का annual C A G R return, three year में 67, 5 ईयर 60 एंड 10 ईयर में 47% का सी ए जी आर रिटर्न्स। अगर रिटर्न ऑन Equity की आप इसका चेक करते हो तो 20% का है लास्ट ईयर, 21% 3 ईयर में, 5 ईयर में 20%, 10 ईयर में 17% का आपको रिटर्न्स। अगर इसके सेल्स ग्रोथ की बात करते हो तो continuous sales growth is very heavy, thirty five, one thirty five percent, thirty five percent, twenty eight percent and eighteen percent. Even आप प्रॉफिट ग्रोथ की बात करते हो तो twenty year, twenty three year twenty percent, five year thirty percent and ten year twenty one percent का। So if I am talking about the इसके Share होल्डर का अगर डिस्ट्रीब्यूशन देखते हो तो 54.95% Share Share होल्डर के पास है और 30% के आसपास इनके पास पब्लिक के और 10% F I I, five percent D I I. So आप सोच सकते हो कंपनी के प्रमोटर के पास अभी भी पचास पचपन परसेंट के आसपास शेयर्स पड़े हुए हैं। सो ये जो कंपनी है इसका नाम है G M M Pfaudler limited, G M M Pfaudler limited. और ये कंपनी का जो पिछले रिटर्न्स रहा है वेरी वेरी इम्प्रेसिव, और इसका चार्ट भी आप देखोगे तो वेरी इम्प्रेसिव तरीके से आप ऊपर जा रहा है। और ये एक स्मॉल कैप का स्टॉक्स है और ये एक का रिस्क भी इसका मॉडरेट है, राइट। और अगर इसके सेक्टर की पी की बात करेंगे तो 65 है और इस ये अपने पी 92 पे मिल रहा है, मीन्स कि हायर देन इस सेक्टर पी। लेकिन इसके अगर आ, देखो नो रेड फ्लैग, इसके मैनेजमेंट की तरफ से कोई भी रेड फ्लैग नहीं है। गुड थिंग यह है कि आज भी ये stocks good time to consider for entry point. This stock is not trading overbought zone में, आज ये ओवरबॉट जोन पे नहीं मिल रहा है, डिविडेंड अट्रैक्टिव नहीं है इसका, राइट, लेकिन रिटर्न्स वेरी अट्रैक्टिव है और ये करंटली अपने इंट्रिंसिक वैल्यू से हायर पे ट्रेड कर रहा है। सो, ये कंपनी एक्चुअली में इसका बिजनेस क्या है, अब ये देखते हैं कि ये ये बिजनेस क्या करती है। It's a leading supplier of a processed equipment for the pharmaceutical and chemical industries. So ये फार्मास्यूटिकल और केमिकल इंडस्ट्रीज़ के लिए जो इक्विपमेंट्स होते हैं वो आप बनाती है और राइट। और बात करते हैं तो इसके अदर भी GMM Pfaudler have a diversified its product portfolio like mixing system, filtration, drying equipment, engineering systems, heavy engineering equipment. तो lots of equipments they are manufacturing, right. अगर बात करते हैं इसके, सो ऑलमोस्ट आप देखोगे तो 50% market share in India is captured by GMM Pfaudler. Okay, GMM is the market leader for the glass lined equipment in India, over 50% market share, right. So this is the good part. अगर इसकी वेबसाइट पे भी आप विजिट करोगे सो ये कंपनी ऑलमोस्ट 50 ईयर से लीडरशिप में है। ये स्टेब्लिश 1962 में हुई थी और अक्रॉस द कंट्री इसका प्रेजेंस है आज के डेट में देखोगे। यहाँ पे USA, UK, Germany, Italy, China, India and Brazil. तो this is not very kind of a small company, this is the very very big company. अगर इसको इंडिया में प्रेजेंस देखते हो तो इंडिया में लॉट्स है, New Delhi, Ahmedabad, Kolkata, Mumbai, lots of places in India, sales offices and services offices, management facility and corporate offices. So lots of places in India में भी इसका प्रेजेंस है। और एज वी डिस्कस के हमने अभी बात किया कि ये 50% Market Share Indian का GMM Pfaudler के पास है, जो कि Market लीडर है इंडिया। और, और ये बात करते हैं कि ओवरसीज़ में भी इसके प्रेजेंस है। आप जैसे स्विट्ज़रलैंड की बात करते हैं, स्विट्ज़रलैंड से भी ये अपने प्रेजेंस है, इसके मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्ट है। और ये इसके Not only one kind of service, different different services आपको जैसे वाला कि glass line equipment, filtration and drying, mixing system, engineering system, heavy vehicle, lots kind of things ये आपका मैन्युफैक्चर करता है। और different different chemicals industries, pharmaceutical industries में ये इक्विपमेंट सप्लाई करता है। सो, इसका बिजनेस देखते हो तो ये बैकबोन है इन दिस इंडस्ट्रीज का। वो उनको इक्विपमेंट मिलेगा तभी तो आपको ये सारे कंपनियां फार्मास्यूटिकल की, केमिकल की प्रोडक्ट्स करती हैं, लॉट्स ऑफ थिंग्स। अगर बेसिक क्वेश्चन हम बात करें, क्या GMM Pfaudler good for the long term investment, right? So आप कंसिडर करोगे जितना हमने अभी तक पॉइंट कंसिडर किया, fundamentals of GMM Pfaudler looks strong. पहली बात है इसका फंडामेंटल देखोगे तो इस कंपनी वेरी स्ट्रॉन्ग से, तो कोई भी कंपनी फंडामेंटली वेरी स्ट्रॉन्ग से तो it is the good for long term इसमें Investment. अगर एक लॉन्ग टर्म्स का होराइजन आप लेके चल रहे हैं तो ये श्योरली श्योरली एक गुड Investment स्टॉक्स है। और आ, आज की डेट में ये ओवर वैल्यूड Share है। और इसके GMM Pfaudler की बात करते हैं कि इस, इसकी इंट्रिंसिक वैल्यू क्या होनी चाहिए, ये करंटली इंट्रिंसिक वैल्यू इसकी 3400 के आसपास होनी चाहिए। तो आज की डेट में ये 35% अब मैं प्रीमियम पे रेट, रेट के ऊपर ये ट्रेड कर रहा है, राइट। सो आप एक वराइजन्स, आपका एक लॉन्ग वराइजन है, एक फाइव टू टेन ईयर का अगर आ, आप एक होराइजन पीरियड लेके चलते हो, सो ये एक GMM Pfaudler stocks is a very very good stocks for that. और आप what you think कि इसका जो बिजनेस है, जिस एरिया में के लिए इक्विपमेंट ये मैन्युफैक्चर करता है, फार्मास्यूटिकल की बात करते हो, केमिकल की बात करते हो, सो इन सब के एटलीस्ट इक्विपमेंट से ही कोई भी चीज़ बनती है और ये इक्विपमेंट सप्लायर है और 50% Market Share इसके पास है। सो आप कंसिडर कर सकते हो कि आने वाले टाइम में जिस तरीके से इसके अभी फंडामेंटल, जैसे कि इसके स्ट्रॉन्ग सेल्स हैं, स्ट्रॉन्ग इसके रेवेन्यू हैं, स्ट्रॉन्ग इसके फंडामेंटल्स हैं, सो इन पॉइंट को कंसिडर करके देखते हैं कि आने वाले टाइम में स्टॉक्स का प्राइस और ऊपर जाएगा और ऊपर जाएगा। तो इसको आप अपने लेवल से भी स्टडी करो और जब भी, भी जब भी आपके एनालिसिस पे ये फिट बैठता है कि ये कंपनी का Investment, ये बिजनेस आपको समझ में आ गया और ये लगता है कि ये फ्यूचर में भी बिजनेस इसका कंटिन्यू करेगा फाइव टू टेन ईयर, तो जब भी, भी आपके पास अवेलेबल Fund हो, स्मॉल स्मॉल चंक में आप उसको एज ए सिस्टमेटिक Investment की तरह एक, एक रेगुलर पीरियड पे जब भी स्टॉक्स में सब प्राइस डाउन होता है, आप थोड़ा सा स्टॉक्स एक्यूमुलेट कर लो, फिर थोड़ा सा Stock एक्यूमुलेट कर लो, थोड़ा सा स्टॉक्स एक्यूमुलेट, तो स्लोली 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 आप धीरे धीरे छोटे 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 स्टॉक्स थोड़े थोड़े खरीदते रहिए और एक लंबे पीरियड के लिए आप इसको होल्ड करके रखिए और एक बेहतरीन से बेहतरीन रिटर्न आपको दे सकता है। तो this is the my perspective. आप भी अपने लेवल से इस स्टॉक्स को एनालिसिस करो, रिसर्च करो और फिर डिसीजन लो एक लॉन्गर पीरियड ऑफ Investment के लिए, लॉन्ग टर्म्स के लिए really really very good stocks. From this note, I would like to say thank you for watching this video.